इन दिनों देश भर में लोग सभा चुनाओं को लेकर चर्चा चल रही है। आईए जानते इस रिपोर्ट में कौन-कौन से ऐसे दिगज है जिनकी किस्मत EVM में लॉक हो रही है। इन दिगजों में अमिच्षा, डिमपल यादो, दिगजे सिंग, शिफपाल के बेटे आदित यादो, अधी, रंजन चौधरी, शरत पवार की बेटी, सुप्रिया सूले की किस्मत भी दाव पर खे। तो बात करते हैं सबसे पहले VVIP सीट यानि की गांधी नगर की सीट। गांधी नगर लोगसभाद सीट से देश के ग्रह मंतरी अमिच्षा चुनावी मैदान में है। शाह ने पिछले लोगसभाद चुनाव में भी गांधी नगर से चुनाव लड़ा था और करीब 5 लाख वोट से जीत दर्ज की थी। ये जीत का अंतर पियम मोदी की जीत के अंतर से भी बेहत जादा है। पियम मोदी ने वारा नसी में करीब 4,8,000 वोटों से जीत हासल की तो वहीं आमिच्षा ने 2019 के लोगसभाद चुनाव में 57,000 वोटों के अंतर से जीत हासल की थी। इस बार बीजेपी ने वहां से करीब 10,000 वोट के मार्जिन से जीत हासल करने का लक्ष रखा। यदि ऐसा होता है तो आमिच्षा पिछले काफी सारे रिकॉर्ड धुस्त कर देंगे। पुरी लोगसभा सीट से अखिलेशादो के पत्मी चुनावी मैदान में है। तीसरी चरण में यहां पर भी वोटिंग होनी है। मुलाइम सिंग यादो के निधन के बाद दिमपल यादो यहां से उपचुनाव जीत कर सांसद बनी थी। इससे पहले डिमपल यादो कन्योज लोगसभा शेतर की प्रतिनिधित्व कर चुकी है। लेकिन 2019 में हुए लोगसभा चुनाव में डिमपल को बीजेपी के सुबरत पाठक ने शिकस्त दी थी। उपचुनाव में डिमपल यादो ने करीब दो लाख वोटों से जीत हासल की। इस बार भी बीजेपी पर वो भारी पढ़ती हुई दिख रही है। अब सवाल यह है कि वो कितने अंतर से जीत हासल कर सकती है। ये दावा भी पुखता रूप से नहीं कहा जा सकता। राजनीती में क्या कब हो जाए कुछ भी कहा नहीं जा सकता। महराश की राजनीती में समी करण इस बार बदला-बदला से लग रहा जिस पवार परिवार के इर्दगिर्ट महराश की राजनीती घूमती थी अब वहीं पवार 12 मती लोग सबसीट पर आमने सामने है इस सीट पर केवल कैंडिडेट का ही चुनाव नहीं होना यहां की हार जीट से ये भी फैसला होगा कि आखिर NCP का वोटर किस के पास है शरत पवार या फिर अजीट पवार के पास तभी शरत पवार ने यहां से अपनी बीटी को चुनाव मैंदार में उतारने का फैसला किया वहीं अजीट पवार ने अपनी पतनी सुनीतरा पवार परदाव खेला है हाला कि फिलाल इस सीट पर सुप्रियासूले सांसद है और मोधी लेहर के दौरान भी शरत पवार ने सीट को बचा लिया था तीसरे चरण में इनकी भी भागी का फैसला होना है मत्रप्रदेश की राजगर लोगसभा सीट से कॉंग्रेस ने प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री दिगविजे सिंग को टिकेट दिया पिछले लोगसभा चुनाव में दिगविजे सिंग ने भोपाल लोगसभा सी चुनाव लड़ा था लेकिन हार का सामना करना पड़ा लेकिन इस बार अपने ग्रेय लोगसभा शेत राजगर से चुनावी मैदान में है हाला कि इस सीट पर बीजेपी का 2014 से कबजा है और यहां से भाजपा के रोड मलना गर है बीजेपी ने इस बार उन्हें राजगर से अपना उमीदवार बनाया है बंगाल में लोगसभा चुनाव को लेकर सब की नजरेटी की हुई है वजा है ममता बनाम बीजेपी बीजेपी बंगाल की राजनीती से टीमसी उखार फेकना चाहती है वहीं ममता बानर जी भी टीमसी के अलावा किसी और पार्टी को बंगाल में पाउन नहीं जमाने देना चाहती यही वजा है कि वो इंडिया गडबंदन में शामिल नहीं हुई और जिस कॉंग्रेसी नेता ने उन पर जादा हमले बोले उनके खिलाफ मजबूत उमीदवार उतार कर उन्हें भी बंगाल से हटाने का संदेज दे दिया जी हाँ हम बात कर रहे हैं बंगाल के बहरंपूर सीट की यहां से कॉंग्रेस नेता अधीरंजन चौधरी सांसद है और लोग सभा में विपक्ष की नेता भी है लेकिन टीमसी ने यहां से क्रेकेटर यूसुफ पठान को चुनावी मैदान में उतार कर कॉंग्रेस को कड़ा संदेश देनी की कोशिश की हाला कि वहां पर अभी भी अधीरंजन चौधरी मजबूत स्थिती में बताए जा रही है बता दे अधीरंजन चौधरी तीन बार वहां से सांसद रह चुके हैं और चौती बार मैदान में है तो ये थी तीसरे चरण के वीवे आईपी सीटों से चुड़ी हमारी खास रपोर्ट आपको कैसे लगी ये रपोर्ट कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताए साथ ही इस पूरे मामले पर आप क्या कहना चाहते हैं कॉमेंट बॉक्स में ये भी लिखे बाकी रईश दुनिया की खबरों के लिए बने रहे है जनसत्ता के साथ धन्यवार